हेलो फ्रेंड तो स्वागत है आपका लवले रनर के पार्ट टू में तो पार्ट टू की सुरुवात उसी जगह से होती है जहां पर पिछला पार्ट एंड वा था जहां हिन्जू इमसोल को सौन्जी के होने वाले कॉंसर्ट पर छोड़का चड़ी गई थी जहां पहले से ही एक और लड़की इमसोल का वेट कर रही थी इमसोल सौन्जी के कॉंसर्ट के लिए इतनी ज़्यादा एक्साइटेट थी कि वो उसके कट आउट के साथ भी फोटो की चाने लगती है पर तभी उसके नजर कुछ लड़कियों पर पड़ती है जो की बैंड के किसी और मेंबर की फैन थी और वो सौंजे की बुराई कर रही थी जिस पर इमसोल अपने साथ उस लड़की को बताती है कि ये वही लड़कीया है जो सौंजे के बारे में गलत-गलत कमेंट्स करती है लिकिन इसके बावजूद भी सौंजे इन्हें अपना फैन समझता है इमसोल ये बाते कर ही रही थी कि तभी उसे एक आदमी का फोन आता है वो आदमी इमसोल से कहता है कि उन्हें इमसोल का इंटर्व्यू के लिए रिज्यू में मिला था और वो लोग उनका इंटर्व्यू लेना चाहते हैं और क्या वो अभी इंटर्व्यू के लिए आ सकती हैं इंसोल भी पहले थोड़ा सोचती है पर फिर इंटर्व्यू में जाने के लिए रेडी हो जाती है अपने एक सीन में ही इंसोल भी इंटर्व्यू देने के लिए पहुँच चुकी थी अब कुछ ही धेर में वो आदमी भी इंसोल के पास पहुँच जाता है जिसने उसे इंटर्वीव के लिए कॉल किया था और वो उससे पूछने लगता है कि क्या वो ही इंटर्वीव के लिए वहाँ पर आई है सीन सिफ्ट होता है और हमें इंसोल को बिल्डिंग से बाहर आते वे दिखाया जाता है जिसे इंटर्वीव में ये कहकर रिजेक्ट कर दिया गया था कि वो उसके साथ काम तो करना चाते हैं पर ये बिल्डिंग पूरे थ्री फ्लोर्स हैं और सायद वो यहाँ पर काम नहीं कर पाएगी इंसोल इस सब्यों जैसे काफी उदास थी फिर भी वो अपने आपको मोटिवेट करती है कि अगर ये जब उसे नहीं मिली तो क्या हुआ जल्द ही उसे कोई और जॉब मिल जाएगी अब नेक सीन में ही इंसोल सौन जे की कॉंसर्ट वाले जगा पर भी पहुंच जाती है लेकिन वहाँ जाकर ओ देखती है कि सबी लोग पहले ही अंदर जा चुके हैं और वहाँ के गेट्स भी बंद हो चुके हैं उसी समय वहाँ पर एक लड़की आती है जिसे देखते ही इंसोल उससे अंदर जाने की रिक्वेस्ट करने लगती है पर वो लड़की उसे मना कर देती है इंसोल कहती है कि उसकी बस काफी लेट हो गई थी जिस वज़े से वो टाइम से नहीं पहुच पाई पर इसके बाद भीचे वो लड़की नहीं मानती तो इंसोल ऐसा दिखाने लगती है कि जिस वज़े से वो लड़की भी एगरी हो जाती है पर वो पहले इमसोल से उसका टिकेट मांगती है इमसोल टिकेट ढूणने लगती है पर तभी उसे याद आता है कि सायद कुछ समान निकालते हुए उस बिल्डिंग में ही उसका टिकेट गिर गया था वहीं दूसरी और दिखाया चाता है सौनजे को जिसने अपनी परफॉर्मेंस से स्टार्ट कर दी थी और उसकी परफॉर्मेंस देखने के लिए हजारों लोग वहां पहुँचे हुए थे जो उसकी परफॉर्मेंस को काफी इंजॉय भी कर रहे थे दूसरी तरफ इमसोल को अंदर जाने को तो नहीं मिलता लेकिन वो बाहर उसकी आवाज सुनकर इंजॉय करने लगती है इसी बीच सौन्जे सबसे कहता है कि वो एक गाना परफॉर्म करना चाता है जो कि वो पहली बार गा रहा है वहीं दूसरी और इमसोल भी उस गाने को सुनकर अपना फोन चेक करने लगती है कि ये गाना तो उसकी लिस्ट में था ही नहीं इमसोल को सौन्जे का ये नया गाना इतना ज़्यादा पसंद आता है कि वो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाती है अब कॉंसर्ट खतम होने के बाद भी इमसोल ये सूचकर बहुत ही ज़्यादा खुश थी कि उसे सौन्जे कर नया गाना सुनने को मिला इसी बीच अचानक से एक आदमी भी उससे टकरा जाता है जिस वज़े से उसका फोन भी नीचे गिर कर तूट जाता है दूसरी और दिखाया जाता है सौन्जे को जो कॉंसर्ट कतम होने के बाद अपने रूम में जाता है जहां बागी के बैंड मेंबर्स उसका वेट कर रहे थे उसे देखते ही एक बैंड मेंबर उसका गला पकड़ लेता है और उसके उपर चिलाना शरू कर देता है क्योंकि वो सौनजी का best friend भी था वो सौनजी से पूछता है कि क्या वो सच में retirement ले रहा है और उसने इस बारे में उन्हें कुछ भी क्यों नहीं बताया पर सौनजी उन्हें कुछ नहीं कहता और उन सब को वाँ से जाने के लिए कहता है कि वो अकेले में time spend करना चाता है सीन सिफ्ट होता है इमसोल पर जो concert कतम होने के बाद अपने घर के लिए निकल जाती है पर वो थोड़ी irritated भी थी क्योंकि बस स्टॉप भी काफी जादा दूर था इमसोल बस स्टॉप के लिए जाती है पर बीच में ही उसकी wheelchair खराब हो जाती है वो से चलाने के कोसिस करती है पर वो wheelchair नहीं चलती जिस वज़े से इमसोल ये सोच सोच कर रोना सुरूगर देती है कि अब वो यहां से घर कैसे जाएगी उसी समय हमें दिखाया जाता है सौनजे को जो इमसोल को देख लेता है और अगले ही पल सौनजे अंब्रेला लेकर इमसोल के पास पहुँच जाता है इमसोल को रोते देखकर सौनजे उससे पूछता है कि वो यहां क्या कर रही है वहीं इमसोल सौन्जे को देखते ही काफी ज़्यादा सौक हो जाती है और कुछ भी नहीं बोल पाती इमसोल मन ही मन सोचने लगती है कि सौन्जे उसके सामने है तो उसे उससे कुछ बात करनी चाहिए पर उसी समय सौंजे देखता है कि Im Saul थन से काप रही है जिस वज़ے से वो उसे अपना एक हेंके देता है और कहता है कि तुम्हें इसकी ज़ादा जरूरत है ये सब देखकर इमसोल भी रोना शुरू कर देती है और उसे रोते वे देखकर सौनजे उससे कहता है कि उसने उसे परिशान तो नहीं किया जो वो रो रही है पर इमसोल उसे कहती है कि वो बहुत ही जादा खुस है क्योंकि वो उसकी बहुत ही बड़ी फैन है सौनजे भी कहता है कि उसके hairband से पता चल रहा है जिस पर उसने लिखा है कि kidnap सौनजे and run जिसके बाद इमसोल सौनजे को बताना शुरू करती है कि वो सौनजे के लिए एक fan website चलाती है जिसे वो पिछले 10 साल से चला रही है साथ ही वो उसे thanks कहती है कि सिर्फ उसी की वजए से वो अपनी life जी पा रही है और वो इस world में exist करता है उसके लिए वही सब कुछ है यह सब सौनकर सौनजे उससे पूछता है कि वो घर कैसे जाएगी जिस पर इमसोल कहती है कि उसे खुद नहीं पता जिस पर सौनजे कहता है कि वो उसे इस तरह से अकेले नहीं छोड़ सकता और अगर वो चाहे तो उसे उसके घर ड्रॉप कर सकता है इमसोल भी मन ही मन खुस होने लगती है पर उसी समय उसकी best friend हिंजू भी महाँ पहुच जाती है जिसे देखते ही इमसोल मन ही मन सोचने लगती है कि वो कितने गलट टाइम पर आई है पर वो सौनजे को कहती है कि उसे लेने के लिए उसकी best friend आ गई है सौन्जे भी अचानक से उसके सामने बैट कर उसे अपना अम्रेला देता है और कहता है कि उसे इसकी जरूरत है वहीं इमसोल भी सौन्जे को एक गिफ्ट देती है और कहती है कि ये उसके फेवरेट्स हैं अब घर जाते हुए भी सौन जे अपनी गाड़ी में उसी गिफ्ट को देख रहा था अब सीन सिफ्ट होता है इमसोल पर जो कि अपने घर पहुँच गई थी और अपनी मॉम से उस आदमी के बारे में पूछने लगती है जिसने उसे एक्सिडेंट के दिन बचाया था बॉकसून के एक्सप्रेशन भी अच्छानक से थोड़े चेंज हो जाते हैं पर वो इमसोल से कहती है कि ये बहुत ही पुरानी बात हो चुकी है और अब तो उसे याद भी नहीं है इमसोल भी बॉकसून से कहती है कि आज वो उस इंसान से बिले थी जिसने उसे जीने की मोटीवेशन दी थी जिससे बात करके उसे यह एसास हुआ कि उसने उस आदमी को कभी थैंक्यू बोला ही नहीं जिसने उसकी जान बचाई थी जिसके बाद इमसोल अपने रूम में जाकर सौन्जे का धिया चाता देखकर खुसोने लगती है साथ ही सौन्जी की फोटोज और उसकी वाच देखकर इमसोल मनी मन बहुत ही जादा खुसोने लगती है इसी बीच दिखाया जाता है सौन्जे को जो कि अपने घर की बालकनी में खड़ा था यहीं पर उसके रूम में बहुत सारी मैडिसिंस भी दिखाया जाती है साथ ही दो इंप्लोईस को भी दिखाया जाता है जो कि पूल के पास खड़े होकर आपस में बात कर रहे थे कि तभी अच्छानक से कोई पूल में गिरता है और ये आदमी कोई और नहीं बलकि सौन्जे ही था जो पूल में गिर गया था वहीं दूसरी और इमसोल के फोन पर भी एक के बाद एक मैसेज आना शुरू हो जाते हैं कि सौन्जे ने सूसाइट करने की कोसिस की है इमसोल ये पढ़कर काफी जादा डिश्टब हो जाती है ये सोचकर कि कुछी देर पहले तो वो सौन्जे सी मिली थी तो ये कैसे हो सकता है पर उसी समय उसके फोन पर उसे की वीडियो भी आती है जिसमें दिखाया जाता है कि सौन्जे को पूल से निकालने के बाद उसे CPR दिया जा रहा था साथ ही उसे ये भी पता चल जाता है कि सौन्जे को किस हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है अब ये सब पता चलते ही इमसोल उसी हॉस्पिटल के लिए निकल जाती है इमसोल बहुत ही जादा गबराई हुई भी थी अब हॉस्पिटल जाते वे इमसोल अच्छानक से राष्टे में एक आदमी से टकरा जाती है जिस वज़े से उसका हाथ पास के एक पोल में लग जाता है और उसकी घड़ी तूटकर नीचे गिर जाती है ये देखते ही इमसोल बहुत ही जादा परिसान हो जाती है और अगले ही पल सौनजी की उस घड़ी को डोड़ने के लिए वो भी नीचे उतर जाती है नीचे आते ही इमसोल जानबूज कर खुद को विल्चेर से नीचे गिरा देती है और सौनजे की वाच को ढूनना सुरू कर देती है वहीं दूसरे और दिखाया जाता है सौनजे को जिसकी हालत बहुत ही जादा क्रिटिकल थी और उसे हॉस्पिटल में इलेक्ट्रिक सौक दिये जा रहे थे देखने इसके बावजूद भी वो नहीं बच पाता और उसकी मौत हो जाती है और उसकी डैथ को भी डिकलेयर कर दिया जाता है दूसरी तरफ इमसोल को उसकी घड़ी तो मिल जाती है लेकिन उसकी घड़ी का टाइम अचानक से खराब हो जाता है और उसी समय उसकी नजर न्यूस पर पढ़ती है जिसमें पताया जाता है कि सौनजे की मौत हो चुकी है ये देखते ही इमसोल बहुत जादा रोने लगती है और कहने लगती है कि वो ही उसकी जीने की उमीद थी तो उसे जीना चाहिए था पर तब ही अचानक से उसकी नजर पढ़ती है कि उसके आसपास का टायम रुख गया है और नेक्सीन में इमसोल को दिखाया जाता है एक स्कूल में इसे के साथ पार्ट टू भी यहीं पर खतम हो जाता है तो आखिर अचानक से इनसोल के साथ क्या हुआ और वो क्लास में कैसे पहुँच गई यह पता चलेगा आपको नेक्स्ट पार्ट में तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तो मिलते हैं लवली रणनर के पार्ट 3 के साथ तब तक के लिए बाई बाई